वेल, अगर आप इस वीडियो को इसलिए देख रहे हैं कि आपको यह पता लग जाए कि अगर आपने nykaa के ipo में invest किया है तो आपको कितना listing gain मिलने वाला है। वेल, listing gain क्या होता है आपको पता ही है अभी तक तो, कि अगर आज जो प्राइस चल रहा है ipo के टाइम पे, जो प्राइस है शेयर का वो हायर साइड पे 1125 का है और मान लेते हैं कि वो प्राइस डबल हो गया, जिस दिन लिस्ट हुआ एक्सचेंज पर बीएसई एनएसई पे, जिस दिन लिस्ट होगा उस दिन वो प्राइस डबल हो गया। डबल नहीं हुआ तो मान लेते हैं 50% भी ग्रोथ आ गई तो 1125 का शेयर ऑलमोस्ट 1600-1700 रुपए का हो जाएगा। तो ये जो बढ़ जाता है उसके बाद बढ़ने के बाद आप बेच देते हैं, आप अपने जो आपने invest किया था ipo के टाइम में कुछ ही दिनों में आप प्रॉफिट लेके बाहर निकल गए। तो जो listing gain लेना चाहते हैं लोग, ज़्यादातर लोग वो ipo में invest करते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो लगता है उन्हें ऐसा कि ipo के टाइम में प्राइस बहुत कम रहता है, बाद में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड करके चलते हैं, बट ज़्यादातर लोग listing gain लेके बाहर निकलना चाहते हैं। तो आपके मन में अगर ये सवाल है कि हमें कितना listing gain मिलेगा, तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि listing gain देखो कंपनी के फंडामेंटल्स के ऊपर इतना डिपेंड नहीं करता जितना उसकी हाइप के ऊपर करता है कि मार्केट में उसकी हाइप क्या चल रही है। अब हाइप के ऊपर जब ये गेम है तो आपको ये समझना पड़ेगा कि भैया देखिए, एक कंपनी जितना पैसा मांग रही है रिटेल कैटेगरी में, एचएनआई कैटेगरी में, लोग कितना देने के लिए रेडी हैं। यहां पर आप देखिए, जिस दिन आज मैं ये वीडियो बना रहा हूं, अभी तक का मैं आपको डेटा शेयर कर रहा हूं, बाद में ये बढ़ भी जाएगा कि अभी तक रिटेल कैटेगरी में nykaa का ipo 6.34 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है एंड एचएनआई कैटेगरी के अंदर ये 4.81x मतलब 4 गुना से ज्यादा सब्सक्राइब हो चुका है। मतलब लोग ज्यादा हैं लेने वाले, शेयर्स डेफिनेटली कम, मतलब 6 गुना ज्यादा लोग कह रहे हैं कि हमें इसका शेयर चाहिए और पैसा वो ऑलरेडी दे चुके हैं। अब इतना सब्सक्राइब होने का मतलब क्या होता है, मैं आपको ये समझाता हूं। जो ipo जितना ज्यादा सब्सक्राइब होगा उसके listing gain के चांसेस उतने ज्यादा होते हैं। अब एक चीज तो हो गई कि सब्सक्राइब कितना हुआ है। अब ये सब्सक्रिप्शन का जो हमें डेटा पता लग रहा है ये तो आप सबके सामने है, आपने डीमैट अकाउंट में लॉगिन करके आप भी देख सकते हो कि अभी तक nykaa का ipo कितना सब्सक्राइब हो चुका है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप Upstox पे जाके अपने डीमैट अकाउंट खुलवा लीजिए, उसके थ्रू आप बहुत ईजिली आईपीओ के अंदर invest कर सकते हो। और एक चीज़ और है, आप में से बहुत सारे लोग कह रहे थे कि ipo के लिए आपको invest तो करना है, बट Upstox पे जो अकाउंट Opening था वो पेड था, बीच में पेड हो गया था। अभी मैं आपको ये रिसेंट डेटा दे रहा हूँ, अभी रिसेंट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि अभी के लिए आप अगर जाएंगे Upstox पे जाके चेक करेंगे तो अकाउंट Opening फ्री है। अभी के अभी अपना अकाउंट खुलवा लीजिए and then you can definitely apply for ipo and आप refer एंड earn करके भी पैसा कमा सकते हैं, इसके ऊपर भी हम काफ़ी बार बता चुके हैं। तो अगर आप पैसा भी कमाना चाहते हैं तो सिंपली डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में जो लिंक है उस पर जाइए, अपने सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके अपना आप Upstox पे अकाउंट खुलवा लीजिए। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ तो ये होती है कि वो ipo सब्सक्राइब कितना हुआ है। यहाँ पे पता लग गया रिटेल कैटेगरी में सब्सक्राइब हुआ हुआ है एंड एचएनआई कैटेगरी में अच्छा खासा सब्सक्राइब हुआ हुआ है। दूसरी चीज होती है उसका gmp. gmp क्या होता है? Grey market premium क्या चल रहा है। अभी Grey Market Premium के ऊपर और ipo के ऊपर मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पहले भी दे चुका हूँ, आई बटन पे लिंक है, आप जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। अब Grey Market Premium की जब हम बात करते हैं, Grey Market Premium इस वक्त ipo price से ऑलमोस्ट साढ़े पाँच सौ से छह सौ रुपये ऊपर चल रहा है। इसका मतलब क्या है कि Grey Market के अंदर भी यहाँ पे डिमांड ज्यादा है इसकी। अगेन Grey Market Premium क्या बताता है कि Grey Market में अगर डिमांड ज्यादा है तो Listing Gain अच्छा मिलेगा। दूसरी चीज आपको मैंने बताया Listing Gain के लिए दूसरी चीज क्या है कि सब्सक्राइब कितना हुआ है, और यहाँ पे दोनों ही कैटेगरीज में बहुत अच्छा सब्सक्राइब हो रहा है। तो अगर आप अभी तक ये जानना चाहते थे कि आपको Listing Gain कैसा मिलेगा, यहाँ पे दोनों ही चीज़ों को देखते हुए मैं बता सकता हूँ कि आपको अप्रॉक्सीमेटली 50% Listing Gain मिलेगा। अगर आपको ipo अलॉट हुआ, आपको ipo के अंदर शेयर्स अलॉट हुए, तो आपको 50% तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इसमें आपको Listing Gain मिलेगा, मतलब प्रॉफिट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। अब कुछ लोग कहते हैं कि सर प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, बट आपने इस चीज़ के ऊपर बात नहीं करी कि इसका PE Ratio बहुत ज़्यादा है, 840 गुना ज़्यादा पैसा मांग रहे हैं ये, तो Valuation इतनी ज़्यादा लगा रखी है, पीई बहुत ज़्यादा, और आप खुद कहते हो कि इतने ज़्यादा पीई वाली कंपनीज में आपको invest नहीं करना चाहिए। You are right, but मैं आपको ना एक और चीज़ समझाना चाहता हूँ, पहले आप उसे समझ लीजिए, फिर हम इसके ऊपर भी बात करेंगे। अब जब हम बात करते हैं PE Ratio की, मैं PE Ratio के ऊपर ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ, आपने अगर चैनल की पहले वीडियोस देखी हैं तो आपको सब कुछ अभी तक पता होगा, नहीं देखी तो जाकर देखो। पीई की जब हम बात करते हैं, पीई का मतलब होता है प्राइस अपॉन अर्निंग। कंपनी का share price क्या चल रहा है अभी ipo के टाइम पे ही हायर बैंड पे अगर आप देखोगे ग्यारह सौ पच्चीस रुपए का प्राइस है, और पर शेयर अर्निंग कितनी है अभी कंपनी की? ऑलमोस्ट 1.33, 840 का पीई है भाई। और हम बात करते हैं आप ऐसी कंपनीज में invest करो जहां पे PE Ratio 20 या 30 से कम है। अगर आप ऐसी कंपनीज ढूंढ लेते हो जहां पे 20 से या 30 से कम है, इसका मतलब क्या है, आप एक रुपया कमाने के लिए 20 रुपए दे रहे हो। यहां पे आप एक रुपया कमाने के लिए 840 रुपए दे रहे हो। अब लोग बोलेंगे सर ये तो पीई बहुत ज्यादा है, कंपनी की Valuation बहुत ज्यादा लगा रखी है, तो ये ओवर प्राइज्ड है। इस वजह से काफी सारे लोग ऐसा भी बोल रहे हैं कि यहाँ पे Listing Gain के चांसेस कम है। अब मैं एक चीज बोलूंगा आपको, देखो अभी क्या आप मुझे nykaa का एक भी कॉम्पिटिटर बता सकते हो जो इस वक्त लिस्टेड है Stock Market पे? आप कहोगे नहीं सर, ऐसा कोई भी कंपनी नहीं है। nykaa अपनी जो सेगमेंट है उसके अंदर पहली ऐसी कंपनी है जो लिस्ट हो रही है। अब ऐसी कंपनीज अभी 2012 में कंपनी शुरू हुई थी, एक्सपेंशन मोड पर है, तो अभी कंपनी प्रॉफिट्स उतने बुक नहीं कर रही, अर्निंग इतनी नहीं आ रही, इसलिए पीई बहुत ज़्यादा दिख रहा है आपको। जब लॉस बुक करती तो पीई तो आपका नेगेटिव में भी होता, बट यहाँ पर आपको एक चीज़ समझनी है, वो क्या है कि कंपनी का रेवेन्यू हर साल बढ़ रहा है। आप PE Ratio के हिसाब से ये नहीं सोच सकते कि कंपनी ओवर प्राइस है। क्यों? आप यहाँ पर एक चीज़ को समझिए, टेस्ला आपको पता है उसका पी रेशियो मैक्सिमम साइड पे कितना गया हुआ है? 1400 से ऊपर, 1400 से ऊपर। उसका एवरेज ही जो है वो 770 780 के आसपास है। ये एवरेज पी है अभी तक टेस्ला का, जो मिनिमम भी गया है वो भी 250 से कम नहीं गया होगा। तो यहां पर आप समझिए टेस्ला का शेयर रेगुलरली ऊपर जा रहा है। चलिए टेस्ला को भी छोड़ दीजिए, आप कहेंगे टेस्ला बाहर की कंपनी है, हम इंडियन कंपनी की बात कर लेते हैं। आप जोमैटो की बात कर लीजिए, जोमैटो का अभी रिसेंटली ipo आया था, जबरदस्त Listing Gains मिले लोगों को, बट किसी ने भी उसके पी रेशियो के बारे में बात नहीं करी। क्यों नहीं करी? क्योंकि कंपनी लॉस मेकिंग थी। अगर आप आज भी देखेंगे तो कंपनी का जो पी रेशियो है वो 125 का है, प्लस में नहीं, माइनस 125, क्योंकि कंपनी अभी तक प्रॉफिट्स बुक नहीं कर रही है। तो जोमैटो की हमने बात कर ली, Listing Gain लोगों को मिले, प्रॉफिट्स मिले लोगों को। अब अभी आपके सामने पॉलिसी बाजार का भी ipo आ रहा है, आप देखेंगे लोग उसके PE Ratio के बारे में बात नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि कंपनी लॉस मेकिंग है। बट क्या इसका मतलब ये है कि आपको Listing Gains नहीं मिलेंगे पॉलिसी बाजार के ऊपर? पॉलिसी बाजार की गेम मैं आपको अलग वीडियो में समझाऊंगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊं, कमेंट कीजिएगा। अब पेटीएम की बात कर लीजिए, लोग एक्साइटेड है, पेटीएम का ipo आ रहा है, बट पेटीएम के ipo की अगर आप बात कर रहे हैं, अगेन लोग PE Ratio की बात नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि कंपनी लॉस मेकिंग है। मोबीक्विक लॉस मेकिंग है। तो बहुत सारी ऐसी कंपनीज आपके सामने एग्जांपल दे दिया मैंने जहां पे कंपनीज लॉस मेकिंग है, PE Ratio नेगेटिव में, बट फिर भी उन कंपनीज के ऊपर लोगों की नजरें गड़ी हुई हैं। एंड आपके सामने एक कंपनी का ipo आ भी चुका है, जोमैटो का, जहां पे PE Ratio नेगेटिव में था, तब भी लोगों को Listing Gains मिले। तो PE Ratio का Listing Gain से लेना देना नहीं होता, क्योंकि share market में ना शेयर इस चीज के ऊपर कम डिपेंड करता है कि कंपनी कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है। वो ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए सब कुछ ठीक है कि कंपनी कितना प्रॉफिट्स कमा रही है। हाइप एक बहुत बड़ी चीज़ है कि लोग कितने पागल हैं उस कंपनी के लिए। अब nykaa जैसी कंपनी को इतनी बार अगर सब्सक्राइब किया जा रहा है रिटेल कैटेगरी में, एच एन ए कैटेगरी में, आप देख रहे हो कि ओवर सब्सक्रिप्शन हो रहा है, इसका मतलब है कि people are looking forward to this company and इसीलिए इसके Listing Gain के चांसेस ज़्यादा है। देखो मैं आपको एक एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ, यहाँ पे 840 समझ आ रहा है, बट ये 840 ये 8 भी हो सकता है। ये कैसे हो सकता है? बड़ा सिंपल है, अगर कंपनी प्रॉफिट ज़्यादा बुक करे, क्या कंपनी ज़्यादा प्रॉफिट बुक कर सकती है? अरे भैया नई कंपनी है, आज जहां पे कंपनी 61 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट दिखा रही है, तो आप ये देखो उसके कंपैरिजन में रेवेन्यू कितना है। और मैंने आपको बताया था कि इस सेगमेंट के अंदर, skin care personal care segment के अंदर जो प्रॉफिट मार्जिन होते हैं ना वो ह्यूज होते हैं, वो 50% 60% उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। और nykaa अपने भी ब्रांड्स लॉन्च कर रहा है। सो, आपको ना एक होलिस्टिक व्यू लेकर आना पड़ेगा। आपको ये समझना है कि ये कंपनी की Valuation उन्हीं स्टैंडर्ड तरीके से नहीं निकाली जा सकती जैसे हम बाकी सारी कंपनीज को कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप पीबी रेशियो के हिसाब से देख रहे हो या PE Ratio के हिसाब से चेक कर रहे हो, so that is not right. आप रेवेन्यू के हिसाब से डेफिनेटली चेक कर सकते हो और रेवेन्यू हर साल बढ़ रहा है, that's a good news for us. तो मैंने बोला कि ये बहुत जल्दी कम भी हो सकता है अगर अर्निंग बढ़ गई कंपनी की तो, और उसके चांसेस मुझे ज़्यादा लगते हैं। आपको क्या लगता है आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। एक चीज़ और यहाँ पर आ जाती है, ये जो मैं आपको बात बताने वाला हूँ, इससे ना आपको आने वाली जो आईपीओस भी आएंगे उनके बारे में भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, तो ये भी बताना आपको ज़रूरी है। देखो, जो कंपनी के प्रमोटर्स होते हैं जिन्होंने शुरू करी कंपनी को, उनके स्टेक्स, उनके शेयर्स कितने हैं कंपनी के अंदर। तो अगर मैं यहाँ पे प्री इशू शेयर होल्डिंग की बात कर रहा हूँ, तो अगर प्री इशू मतलब ipo आने से पहले उनका शेयर होल्डिंग कितना था। अब आपको पता है जो nykaa की सीईओ हैं फाल्गुनी नायर, फाल्गुनी नायर पहले एक इन्वेस्टमेंट बैंकर थी, कोटक महिंद्रा के साथ उन्होंने काम किया, बहुत ज़बरदस्त काम किया। अब एक इन्वेस्टमेंट बैंकर कौन बन गया? एंटरप्रेन्योर बन गया। अब एक इन्वेस्टमेंट बैंकर एंटरप्रेन्योर बन गया तो उन्हें क्या ये सारी चीज़ें नहीं पता? हम सबसे ज़्यादा अच्छी तरीके से वो समझ रही हैं इस वक्त कि किस तरीके से ये कंपनी जा रही है। इसीलिए यहाँ पे ये चीज़ देखने वाली बात है कि ipo आने से पहले उनका शेयर होल्डिंग जो था उनका और उनकी पूरी फैमिली का, तो उनके हस्बैंड का भी उनके बराबर ही ऑलमोस्ट ज़्यादा उनसे, उनके बेटे का, बेटी का, सबका, मतलब फैमिली ओन्ड कंपनी आप कह सकते हो कि प्रमोटर्स के पास मैक्सिमम शेयर्स हैं यहाँ पे। तो 54.22% का स्टेक्स है कंपनी के प्रमोटर्स के पास। और जब ipo आ जाएगा तो उन्होंने कितने स्टेक्स बेचे? सिर्फ 1.66%। यहाँ पे ipo आने के बाद भी कंपनी के प्रमोटर्स के पास 5.56% शेयर होल्डिंग रहेगी। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि कंपनी के प्रमोटर्स को यकीन है कंपनी के ऊपर। जिन प्रमोटर्स को यकीन नहीं होता ना, जो सिर्फ ipo से पब्लिक से पैसा उठा के बस अपना प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं, वो अपने शेयर्स पहले डाइल्यूट करते हैं। यहाँ पे ये चीज़ देखने वाली बात है कि कंपनी के प्रमोटर्स ने अपने शेयर्स डाइल्यूट नहीं करे। सो, आपको अगेन यहाँ से एक समझनी चाहिए बात कि उन्होंने अपने शेयर्स अभी डाइल्यूट क्यों नहीं करे, क्योंकि उन्हें पता है कि कंपनी कहाँ जाएगी, विजन उनके पास है। तो हम लोग तो बाहर से देख रहे हैं, वो अंदर से देख रहे हैं, बट आप लोग क्या-क्या देख सकते हो, किस किस तरीके से एनालिसिस कर सकते हो, वो सारे पॉइंट्स स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। And it is not just for this company, आगे किसी भी कंपनी का ipo आएगा, आप ये सेम चीजें, सेम कॉन्सेप्ट्स को दिमाग में रख के you can decide whether you you want to invest और you do not want to invest. तो आपको ये समझ आ रहा है यहाँ पे जिन कम, इस कंपनी में जिन इन्वेस्टर्स ने पहले invest किया था वो अपने शेयर्स डाइल्यूट कर रहे हैं, उनके शेयर्स पब्लिक को जा रहे हैं, ना कि प्रमोटर्स के। एंड प्रमोटर्स के पास विजन होता है। सो I think ना सिर्फ listing gain, आने वाले टाइम में भी nykaa अच्छा परफॉर्म करेगी। So this is my analysis. अब आपने एक चीज समझी, आपको एक चीज समझ आई कि कंपनी के प्रमोटर्स के पास शेयर होल्डिंग कितना है, ये आपको अगले जो आने वाले आईपीओ हैं उनके बारे में भी चेक करना है। आपने दूसरी चीज समझी कि जो PE Ratio के हिसाब से हम देख रहे हैं कि हमें invest करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये डेफिनेटली डिपेंड करता है जब हम ब्लू चिप कंपनीज की बात करते हैं, जिन कंपनीज को काफी टाइम हो गया चलते हुए, अगर वो कंपनीज भी प्रॉफिट बुक नहीं कर रही हैं और 840 का PE Ratio दिखा रही हैं तो फिर आपके पैसे बनाने के चांसेस कम है। बट ऐसी कंपनीज जो नहीं है, एग्रेसिव है, वो अपनी जिस दिन अर्निंग्स बुक करना शुरू कर देंगी, प्रॉफिट बुक करना शुरू कर देंगी, ये PE Ratio एकदम से कम हो जाएगा। और मैंने आपको टेस्ला का एग्जांपल दिया है इस वक्त, तो आप कंपेयर कर सकते हो कि यहाँ पे 1400 के पी के बाद भी लोग उसमें कॉन्टिन्यूसली invest कर रहे हैं और शेयर दौड़ रहा है, अभी भी दौड़ रहा है। अब Elon Musk is the richest person in the world, किसकी वजह से भैया? आपकी वजह से। आप टेस्ला के शेयर्स में invest कर रहे हो इसलिए शेयर प्राइस भाग रहा है, इसलिए कंपनी की Valuation बढ़ रही है और इसीलिए Elon Musk is the richest person. So आपको ये समझनी है चीजें और आई होप आपको समझ आ रही होंगी। एंड जहां से हमने बात करी थी कि listing gain कंपनी के फंडामेंटल्स पे कम, यहाँ पे ओवर सब्सक्रिप्शन हो रहा है तो हाइप की वजह से, और हाइप ही एक रीजन है gmp के ऊपर कि Grey Market Premium के चल रहा है वो भी हाइप की वजह से ही रहता है। तो दोनों ही चीजें जब आपको दिख रही हैं कि Grey Market Premium ऊपर है, listing gain के चांसेस ज्यादा हैं क्योंकि ओवर सब्सक्रिप्शन भी हो रहा है, तो आप यही जो कंसेप्ट्स हैं वो आप आने वाले आईपीओस के लिए भी अप्लाई कर सकते हो कि आप दूसरे दिन तीसरे दिन देख सकते हो। हो सकता है आपने दूसरे दिन तक भी अप्लाई ना किया हो, तीसरे दिन भी अप्लाई ना किया हो, तो आप देख सकते हो कि भैया कितना सब्सक्राइब हो गया। अगर सब्सक्राइब हो रहा है तो listing gain आपको दिख जाएंगे कि listing gain होने के चांसेस हैं। आप देख सकते हो, नेट पे चेक कर सकते हो कि gmp क्या चल रहा है। आप ये सारी चीजें जो आज आपको बताई गई हैं, आप कंपनी का डेफिनेटली PE Ratio चेक करो। यहाँ पे डेफिनेटली 840 यहाँ पे बहुत ज्यादा लगता है, बट मैंने आपको, आपको कंसेप्ट क्लियर करे कि अभी nykaa का कोई कॉम्पिटिटर नहीं है मार्केट में जिससे हम कंपेयर करें कि ये ज्यादा है कम है। दूसरी चीज 61 करोड़ रुपीस जो उसने अभी लास्ट ईयर ही हमारे सामने बुक करा है प्रॉफिट, उसके कंपैरिजन में हम 840 निकाल रहे हैं। तो आने वाले टाइम में it could go less. And as I told you, you can also talk about Tesla in this way. और यहाँ पे मैंने बताया प्रमोटर्स का share holding pattern. So I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। आप लोगों ने कमेंट किया था लास्ट वीडियो में कि आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए, इसीलिए वीडियो बनाई गई है। सो, हम ऑन डिमांड वीडियोस बना रहे हैं आपके लिए। इसके साथ साथ एक और ipo आ रहा है, एक बहुत बड़ा ipo आ रहा है इस वक्त आपके लिए, अगर आप invest करना चाहते हैं, वो कौन सा? पॉलिसी बाजार का। तो अगर आप चाहते हैं हम पॉलिसी बाजार के ipo के ऊपर भी आपको सारी डिटेल्स दें, सारी जानकारी दें, तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा। ऑडियंस डिमांड के ऊपर हम वीडियोस बना रहे हैं। सो आई होप अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा आएगा तो आपको बहुत अच्छी वीडियोस मिलने वाली हैं। आपको मैं मिलूंगा अगली वीडियो में। इस वीडियो को अगर आप चाहें तो शेयर कर दीजिए, अगर आप चाहते हैं अच्छी इन्फॉर्मेशन लोगों के साथ पहुंचे तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिए। आप इसी तरीके से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए कि एक भी पावरफुल वीडियो आपसे मिस ना हो। I will see you in the next video. Till the time, अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लेंगे। Upstox के बारे में मैंने आपको बताया कि अभी फ्री में अकाउंट खुल रहा है तो जाके तुरंत खुलवा लीजिए। So see you in the next video. Till the time, you go self made.